Please subscribe the channel and don't forget to click the bell icon.
Welcome to Scientia. हम first year chapter 10 kingdom Animalia discuss कर रहे हैं। अपने प्रीवियस लेक्चर में हमने Kingdom Animalia का सब किंगडम पैराजोआ डिस्कस किया था। आज हम सब किंगडम यूमेटाजोआ डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि पैराजोआ से यूमेटाजोआ में कौन सा वाले डिफरेंसेस हैं और कौन से वाले ऐसे फीचर्स हैं जो इनके अंदर मौजूद हैं और पैराजोआ के अंदर मौजूद नहीं हैं। यूमेटाजोआ पैराजोआ की तरह मल्टी सेल्यूलर किंगडम है और इसके अंदर पाए जाने वाले एनिमल्स मल्टी सेल्यूलर हैं, उनकी बॉडीज बहुत सारे सेल से मिलकर बनी हुई हैं। बट अनलाइक पैराजोआ ये टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन शो करते हैं। पैराजोआ के अंदर सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स तो मौजूद हैं लेकिन वो सेल्स आपस में मिलकर टिश्यूज नहीं बनाते, जबकि यूमेटाजोआ के अंदर टिश्यू फॉर्मेशन होती है और इसी तरह से ऑर्गन फॉर्मेशन होती है। इसलिए हम कहते हैं कि यूमेटाजोआ आर सिमेट्रिकल। सिमेट्री का कॉन्सेप्ट हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर्स के अंदर पढ़ा हुआ है। आई रेकमेंड कि आप इनिशियली वो लेक्चर्स देखें और उसके बाद कॉन्टीन्यूटी में इन लेक्चर्स को गो थ्रू करें। सिमेट्री का मतलब ये है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर ऑर्गन्स की अरेंजमेंट सेंट्रल एक्सिस के अराउंड इस तरह से हो कि वो आपको अलाउ करे कि आप एनिमल को दो मिरर इमेजेस में डिवाइड कर सकें। हमने देखा था हम पैराजोआ में पाए जाने वाले एनिमल्स को मिरर इमेजेस में डिवाइड नहीं कर सकते, इसलिए हमने कहा था कि पैराजोआ के अंदर तमाम इंडिविजुअल्स जो पाए जा रहे हैं दे आर एसिमेट्रिकल, जबकि यूमेटाजोआ के अंदर पाए जाने वाले individuals they are symmetrical. Sub kingdom Eumetazoa में आज हमारी कंसिडरेशन है Phylum Cnidaria. सबसे पहले हम देखेंगे कि Cnidaria को यह नाम क्यों दिया गया। Cnidaria वर्ड दो वर्ड से डिराइव्ड है, जिनमें सबसे पहले है नाइडा जिसका मतलब है नेटल और ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है। दूसरा वर्ड है एरिया जो कि लैटिन का वर्ड है और इसका मतलब है लाइक। Cnidaria का मतलब हो गया नेटल लाइक। नेटल कहते हैं एक हर्बेशियस प्लांट को जिसके रफ लीव्स होते हैं और उन लीव्स के ऊपर चुभने वाले हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो उन स्टिंगिंग हेयर्स के रेफरेंस से Cnidaria को Cnidaria इसलिए कहा गया क्योंकि इनकी बॉडीज के अंदर भी कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो कि स्टिंग कर सकते हैं और इस वजह से हम इनको Cnidaria कहते हैं। यहाँ पे आप एक एनिमल की बॉडी देख रहे हैं जो कि नाइडेरियन है, ये इसके टेंटिकल्स हैं। अगर आप इसके टेंटिकल्स का मैग्नीफाइड व्यू देखें तो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि टेंटिकल की सरफेस के अंदर ये स्टिंगिंग सेल्स मौजूद हैं जिनको हमने मैग्नीफाई करके यहाँ पे आपको शो किया है। इन स्टिंगिंग सेल्स को हम कहते हैं नीडोसाइट्स। ये एक नीडोसाइट है। नीडोसाइट की मुख्तलिफ लेबलिंग्स आपको नजर आ रही हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि नीडोसाइट के अंदर ये ब्राउन कलर का जो ऑर्गेनल है इसको कहा जाता है निमेटोसिस्ट, और इस निमेटोसिस्ट के गिर्द एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर लिपटा हुआ है। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर ही असल में स्टिंग करने के काम आता है और यहाँ पे आपको ट्रिगर नजर आ रहा है।
जब भी कोई प्रे इस ट्रिगर के साथ टच होता है तो ये जो हमारे पास निमेटोसिस्ट है ये फायर करता है और फायर करके इसका थ्रेड बाहर आता है और वो स्टिंग करता है हमारी प्रे को और उसको पैरालाइज कर देता है और उसके बाद ये एनिमल उस प्रे को कंज्यूम कर जाता है। तो इन स्टिंगिंग सेल्स की मौजूदगी की वजह से हम इन एनिमल्स को नाइडेरियंस और इस फाइलम को Cnidaria कहते हैं। GeneralCharactersOfCnidarians में इनका हैबिटेट देखें अगर हम, तो हम कहते हैं नाइडेरियंस आर एक्वेटिक, ये पानियों में रहने वाले एनिमल्स हैं। मोस्टली ये मरीन वाटर्स के अंदर रहते हैं, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो कि फ्रेश वाटर्स में पाए जाते हैं। अगर हम इनकी मोबिलिटी देखें तो most of the cnidarians are sessile. Sessile या सेडेंट्री टर्म्स का मतलब होता है ऐसा animal that is unable to move, जो हरकत ना कर सके, रिमेन्स अटैच टू सर्फेसेस, और वो किसी सरफेस के साथ अटैच होकर रहे, उसे हम सेसाइल या सेडेंट्री कहते हैं। और सेसाइल या सेडेंट्री में इनकी एग्जांपल्स हैं हाइड्रा, ओबिलिया, सी एनिमन और कॉरल्स। ये वो एनिमल्स हैं जो हरकत नहीं करते। जबकि कुछ नाइडेरियंस ऐसे भी हैं जो कि फ्री लिविंग हैं और मोटाइल हैं, जिसमें एग्जाम्पल है जेलीफिश की। आप यहाँ पे जेलीफिश को पानी के अंदर स्विम करता हुआ देख सकते हैं। With reference to body size, cnidarians हमारे पास माइक्रोस्कोपिक भी हो सकते हैं और मैक्रोस्कोपिक भी हो सकते हैं। माइक्रोस्कोपिक का मतलब ये है कि ये इतने छोटे हैं कि हमें हम नेकेड आइज से नज़र नहीं आते और इन्हें ऑब्जर्व करने के लिए हमें माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है। इसकी एग्जाम्पल है हाइड्रा की। ऑन द अदर हैंड इनमें कुछ एनिमल्स मैक्रोस्कोपिक भी हैं। मैक्रोस्कोपिक का मतलब है कि they are visible to naked eyes और इनको देखने के लिए हमें किसी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की जरूरत नहीं है। इसकी एग्जांपल है ब्रैंकियोसेरेंथस, जो कि एक हाइड्रोजोन पोलिप है। हाइड्रोजोन इनका सब ग्रुप है और पोलिप इनमें पाई जाने वाली एक बॉडी फॉर्म है जिसका जिक्र हम इसी लेक्चर में आगे चल के करेंगे। और इसका साइज तकरीबन 2 मीटर इन लेंथ होता है। अगर हम इनकी फीडिंग देखें और फूड हासिल करने के तरीक़ेकार देखें तो हम देख सकते हैं कि जो नाइडेरियंस हैं दे आर कार्निवोरस, ये गोश्त खोर हैं और ये अपने से छोटे एनिमल्स को खाते हैं। और इनके खाने की मेथडोलॉजी कुछ इस तरह से है कि इनका जो माउथ है उसके इर्द गिर्द टेंटिकल्स, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं और ये जो टेंटिकल्स हैं इनमें स्टिंगिंग सेल्स जिनका अभी हमने जिक्र किया, जिनको निमेटोसिस्ट कहते हैं, वो मौजूद हैं। जब भी कोई प्रे इन टेंटिकल्स के करीब आता है, निमेटोसिस्ट फायर होता है और उस प्रे को इमोबिलाइज करता है और उसके बाद उस प्रे को माउथ के थ्रू सेंट्रल कैविटी में ऐड कर दिया जाता है। सेंट्रल कैविटी कहलाती है गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। गैस्ट्रो का मतलब है डाइजेस्टिव रोल और वेस्कुलर का मतलब है सर्कुलेटरी रोल, क्योंकि इनके अंदर कोई स्पेसिफिक सर्कुलेटरी सिस्टम मौजूद नहीं है। तो यही जो इनकी कैविटी है, इसी कैविटी के अंदर मटेरियल सर्कुलेट करते हैं और मटेरियल के साथ साथ पानी भी इसी में सर्कुलेट करता है। क्योंकि इसी में डाइजेशन भी हो रही है और इसी में मटेरियल्स भी सर्कुलेट कर रहे हैं, इसलिए हम इसको कहते हैं गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। जब प्रे गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में आता है तो जो Gastrodermis है इनकी बॉडी की, ये जो इनर लेयर है, यहाँ से एंजाइम सेक्रीट होते हैं और वो एंजाइम्स उस प्रे को डाइजेस्ट करते हैं और डाइजेस्ट करने के बाद उसके न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। आफ्टर एब्जॉर्प्शन तमाम बॉडी के अंदर उस न्यूट्रिएंट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है through a process termed as diffusion. और जो वेस्ट होते हैं वो बॉडी से रिमूव कर दिए जाते हैं, या तो पानी से बाहर या वो सेंट्रल कैविटी में आते हैं और यहाँ से वो पानी के साथ वापस इसी माउथ से बाहर चले जाते हैं। हम देख रहे हैं कि यही सिंगल ओपनिंग जिसको हमने माउथ लेबल किया है, यहाँ से फूड अंदर आ रहा है और यहीं से वेस्ट भी बाहर जा रहे हैं। तो ऐसा डाइजेस्टिव सिस्टम जिसमें सिर्फ एक ओपनिंग मौजूद हो कि जहां से मटेरियल बॉडी के अंदर भी आ रहे हों और वहीं से मटेरियल्स बाहर भी जा रहे हों, तो इसको हम कहते हैं sac like digestive system. So this is a sac like digestive system. यहां सैक से मुराद है एक थैली। आप देखते हैं कि आपके पास जो शॉपिंग बैग है या थैली है उसमें सिर्फ एक ही ओपनिंग होती है जहां से आप उसके अंदर चीजें डाल सकते हैं और निकाल सकते हैं। इस रेफरेंस से ऐसे डाइजेस्टिव सिस्टम को कहा जाता है sac like digestive system. Considering germ layers, Cnidarians are diploblastic. ये अपनी डेवलपमेंट के दौरान दो लेयर्स बनाते हैं सेल्स की, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, और उसके बाद ये एक्टोडर्म और एंडोडर्म इनके बॉडी के पार्ट्स बनाती हैं। यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ड्यूरिंग देयर डेवलपमेंट, जब इनकी डेवलपमेंट होते होते ब्लास्टूला स्टेज आती है तो ब्लास्टूला में उसके बाद ये क्या करते हैं, अपने तमाम सेल्स को दो लेयर्स में अरेंज करते हैं। बाहर वाली लेयर एक्टोडर्म है, अंदर वाली लेयर एंडोडर्म है, और उसके बाद इनकी बॉडी फॉर्म होती है। एक्टोडर्म डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाती है और एंडोडर्म डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाती है। अगर हम नाइडेरियंस की बॉडी को कंसिडर करें तो इस डायग्राम में हम इसकी बॉडी को ऑब्जर्व कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि इनमें एक बाहर वाली लेयर है जिसको हम कहते हैं Epidermis, और Epidermis एक्टोडर्म से बनी है। ये जो एक्टोडर्म है ये सबसे बाहर वाली लेयर बनाएगी, this is what we called epidermis. तो इनकी बॉडी की सबसे बाहर वाली layer is termed as epidermis, और ये एम्ब्रियोनिक लेयर एक्टोडर्म से बनी हुई है। सिमिलरली इनकी बॉडी के सबसे अंदर वाली जो लेयर है, जो कि यहाँ पे ब्लू कलर में शो की गई है, that is what we call gastrodermis, और Gastrodermis एम्ब्रियोनिक लेयर एंडोडर्म से बनी हुई है। सो ये एंडोडर्मल इन ओरिजिन है। एक्टोडर्म और एंडोडर्म ने बना दिया Epidermis और Gastrodermis. Epidermis और Gastrodermis के दरमियान पिंक कलर में शो किया गया एरिया कहलाता है मेसोग्लिया, और मेसोग्लिया वो पोर्शन है कि जिसमें जेली लाइक मटेरियल इनकी बॉडी के अंदर मौजूद होता है। सो ये इनकी बॉडी वॉल है। इनकी बॉडी के अंदर जो सेंट्रल कैविटी है उसको हम कहते हैं गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। जैसे कि हमने प्रीवियसली डिस्कस किया कि गैस्ट्रो का मतलब है डाइजेस्टिव रोल और वेस्कुलर का मतलब है सर्कुलेटरी रोल, कि इसी कैविटी के अंदर डाइजेशन भी होती है और यहाँ पे मटेरियल्स मूव और सर्कुलेट भी करते हैं और इसी में पानी भी मूव करता है।
चूंकि ये कैविटी दोनों रोल्स प्ले कर रही है तो इसको हम कहते हैं गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। डायग्राम में बहुत क्लियर है कि गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी को चारों तरफ से Gastrodermis लाइन कर रही है और यही इसके अंदर एंजाइम्स भी सिक्रीट करती है फूड को डाइजेस्ट करने के लिए। अब ये जो सेंट्रल कैविटी है इसमें सिंगल माउथ मौजूद है और ये सिंगल ओपनिंग है जहां से मटेरियल्स के अंदर आते हैं और यहीं से बाहर जाते हैं। हमने प्रीवियसली इसी को डिस्कस किया कि ऐसे डाइजेस्टिव सिस्टम को हम सैक लाइक डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। That's all about the germ layers and body of the cnidarians. Cnidarians का नर्वस सिस्टम एक डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम है। डिफ्यूज का मतलब ये है कि इसमें कोई सेंट्रल पॉइंट नहीं है, ये पूरी बॉडी के ऑल अराउंड स्प्रेड हुआ हुआ है, फैला हुआ है और ये बॉडी को कवर कर रहा है। इसको हम नेटवर्क, जाल, नर्व नेट या फिर प्लेक्सस कहते हैं। बहुत सारे न्यूरॉन्स मौजूद हैं जो आपस में मिलकर एक जाल बना रहे हैं जिसको हम नर्व नेट कहते हैं और ये इस पूरी बॉडी को कवर कर रहा है। इसका मतलब है यहाँ पे कोई सेंट्रल पॉइंट नहीं है, जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड हमारा सेंट्रल पॉइंट है जहां पे सारे मैसेजेस आते हैं और वहीं पे प्रोसेसिंग होती है। लेकिन इनकी बॉडी में there is no centralised nervous system जैसा कि ह्यूमंस की बॉडी में पाया जाता है। इनका नर्वस सिस्टम कहलाता है डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम। अब ये डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम जो है ये एक अडेप्टेशन है फॉर सेडेंट्री लाइफस्टाइल। सेडेंट्री हमने प्रीवियसली डिस्कस किया कि ये एनिमल्स रुके हुए हैं, अटैच रहते हैं, मूव नहीं करते। जब ये मूव नहीं करते तो इनका फूड किसी भी डायरेक्शन से आ सकता है। अब चूंकि एनिमल तो मूव नहीं कर सकता, इसलिए जरूरी है कि एनिमल के अंदर चारों तरफ सेंसरी स्ट्रक्चर्स मौजूद हों जो कि आने वाले फूड को रिसीव करें और उसको ग्रैब करने में हेल्प करें। अगर इसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता तो फिर ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फूड को ले सकता, क्योंकि ये मूव तो कर नहीं सकता। चूंकि ये सेडेंट्री है तो इसको डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम सूट करता है ताकि ये किसी भी डायरेक्शन से आने वाले स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड कर सके और हर तरफ से ये अपने एनवायरनमेंट को एनालाइज कर सके ताकि ये यहाँ पे सर्वाइव कर सके। अगर हम इनकी सिमेट्री देखें तो हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर्स में सिमेट्री को डिस्कस किया। रेडियल सिमेट्री इनमें पाई जाती है और ये ग्रेड रेडिएटा में पाए जाने वाले एनिमल्स होते हैं। रेडियल सिमेट्री ऐसी सिमेट्री है कि जिसमें हम सेंट्रल एक्सिस से गुजरता हुआ प्लेन किसी भी डायरेक्शन से जो आ रहा हो वो बॉडी को दो मिरर इमेजेस में डिवाइड कर सकता है। यहाँ पे ये हमारा दो प्लेन ऑफ डिवीजन है जिससे इस बॉडी को हम डिवाइड कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि किसी से भी आप इस बॉडी को काट लें, जिस भी प्लेन से काटेंगे दो जो आपके पास पीसेस बनेंगे वो आपस में सिमिलर पीसेस होंगे और वो आपस में होंगे मिरर इमेजेस। इसका मतलब है इनकी बॉडी में ऑर्गन्स की अरेंजमेंट सेंट्रल एक्सिस के अराउंड इस तरह से है कि ये मोर देन वन प्लेन से दो मिरर इमेजेस में काटे जा सकते हैं। इनकी सिमेट्री को हम कहेंगे रेडियल सिमेट्री।
हम नाइडेरियंस की कुछ एग्जांपल्स देखेंगे और उन सब में हम बॉडी फॉर्म्स देखेंगे कि कौन सी बॉडी फॉर्म पाई जाती है, क्योंकि हमने दो बेसिक फॉर्म्स पढ़ी हैं नाइडेरियंस के अंदर। एक बॉडी फॉर्म थी पोलिप फॉर्म जो कि सेसाइल थी और दूसरी फॉर्म थी मेड्यूसा फॉर्म जो कि मूव कर सकती थी। तो सबसे पहले हमारे पास इंडिविजुअल है, that is what we call hydra. Hydra के अंदर सिर्फ एक बॉडी फॉर्म पाई जाती है और वो बॉडी फॉर्म कहलाती है पोलिप, और ये सॉलिटरी है, ये अकेला रहता है, ये मिल के नहीं रहते, ये कॉलोनीज नहीं बनाते। हाइड्रा फ्रेश वाटर में पाया जाता है। क्योंकि इसके पास सिर्फ एक ही बॉडी फॉर्म है, that is polyp, इसके पास कोई दूसरी डिफरेंट बॉडी फॉर्म मौजूद नहीं है। इस वजह से हम कहते हैं कि इसके अंदर ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं है। अगर इसके पास दो बॉडी फॉर्म्स होती, एक बॉडी फॉर्म दूसरी बॉडी फॉर्म बनाती और दूसरी बॉडी फॉर्म पहली बॉडी फॉर्म बनाती, तो इसको हम कहते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। लेकिन इनके पास there is single body form that is polyp, और पोलिप जब बडिंग करेगा तो वो पोलिप ही बनाएगा। It means there is no alternation of generation. Actinia या फिर सी एनिमोन। सी एनिमोन के अंदर भी हाइड्रा की तरह ओनली वन बॉडी फॉर्म है, that is polyp. लेकिन इनके अंदर एक ख़ास बात यह है कि अगर आप इनका क्रॉस सेक्शन काटें और क्रॉस सेक्शन काट के आप इनको देखें अगर, तो आप देखेंगे कि इनकी बॉडी के अंदर मेम्ब्रेन्स या सेप्टा मौजूद हैं, सेपरेशंस मौजूद हैं, और ये जो मेम्ब्रेन्स मौजूद हैं ये इनकी गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी को मुख्तलिफ कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर रही हैं। ये जो सेप्टा या मेम्ब्रेन्स हैं ये मेसेंट्रीज कहलाती हैं। The next animal is Aurelia. Aurelia jellyfish को कहते हैं और जेलीफिश के अंदर दो बॉडी फॉर्म्स हैं। एक बॉडी फॉर्म पोलिप कहलाती है और दूसरी मेड्यूसा, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया। जेलीफिश के अंदर जो पोलिप फॉर्म है ये रिड्यूस्ड है, ये साइज में छोटी है, कंस्पिकुअस ज्यादा नहीं है, हम इसको ऑब्जर्व नहीं करते आमतौर पर। जिस बॉडी फॉर्म से हम वाकिफ हैं ओरेलिया के, that is what we call medusa, इसी से हम वाकिफ हैं और इसी को हम जेलीफिश के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये डोमिनेंट फॉर्म है, ये फ्री स्विमिंग है और ये मूव करती है। और जेलीफिश के अंदर ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाई जाएगी क्योंकि इसकी मेड्यूसा फॉर्म बनाएगी पोलिप और पोलिप फॉर्म बनाएगी मेड्यूसा, और पोलिप पानियों के नीचे सरफेसेस के साथ अटैच रहेगा और मेड्यूसा फ्रीली मूवेबल है, that is why हम इसको ऑब्जर्व करते हैं। मैड्रीपोरा, जिसको आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, इनको आमतौर पे कॉरल्स कहते हैं। ये भी नाइडेरियंस हैं और ये भी एनिमल्स हैं। इनकी खास बात यह है कि ये कैलकेरियस स्केलेटन बनाते हैं। इनकी जो बॉडी के सेल्स हैं वो समंदर के पानी से लाइम एब्जॉर्ब करते हैं और उसके बाद वो अपने गिर्द एक स्टोनी कप बना लेते हैं, जो आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये विजिबल है स्टोनी कप। तो ये स्टोनी कप पूरे एनिमल की बॉडी को कवर कर लेता है और चूंकि ये कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ है जिसको हम कैलकेरियस कह रहे हैं, और इसके लिए जो लाइम चाहिए होता है वो सी वाटर से लिया जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये एनिमल इस स्टोनी कप के अंदर, इस स्केलेटन के अंदर रह रहा है और यहां से इसके टेंटिकल्स बाहर निकले हुए हैं जिससे ये फीडिंग करता है।
जब ये एनिमल्स आपस में मिल के रहते हैं तो ये बहुत बड़े बड़े स्टोनी मटेरियल्स बनाते हैं और इन बड़े बड़े स्टोनी मटेरियल्स को हम CoralReefs कहते हैं। अंदर से ये एनिमल्स की डेथ हो जाएगी और सिर्फ इनके स्टोनी कप्स और इनके स्केलेटन रह जाएंगे और वो स्केलेटन आपस में मिलके बड़े बड़े स्टोनी मैसेस बनाएंगे जिनको CoralReefs कहते हैं। So corals are known for building CoralReefs और इन CoralReefs के अंदर मुख्तलिफ एनिमल्स लाइक फिशेस अपना हैबिटेट बनाती हैं और उनको ये रहने के लिए जगह प्रोवाइड करते हैं। ये इनकी इंपॉर्टेंस है। The last individual जिसमें हम बॉडी फॉर्म देखेंगे that is what we called Obelia. और ओबेलिया इस हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये कॉलोनियल है। इसकी जो बॉडी फॉर्म्स हैं वो आपस में मिल के रहती हैं और डिफरेंट बॉडी फॉर्म्स जब आपस में मिल के रहती हैं तो उसको हम कॉलोनी कहते हैं। तो कॉलोनी के अंदर आपको डिफरेंट बॉडी फॉर्म्स इसकी नजर आएंगी और हर इंडिविजुअल या बॉडी फॉर्म को हम ज़ॉइड्स कहते हैं। तो यहाँ पे हम ये कॉलोनी देख सकते हैं ओबेलिया की। ये ओबेलिया है और ये इसके डिफरेंट बॉडी फॉर्म्स हैं जो आपस में एक दूसरे से अलग नहीं बल्कि मिल के रह रहे हैं। जैसे कि हमने जेलीफिश में देखा था कि पोलिप और मेड्यूसा डिफरेंट थे और वो आपस में मिलके नहीं रह रहे थे बल्कि वो अलग रह रहे थे। यहाँ पे हमने देखा कि ये आपस में मिल के रहते हैं और ये कॉलोनी बनाते हैं और इस कॉलोनी के अंदर हमें नजर आ रहे हैं पहली body form that is what we call gastrozoid. ये जो गैस्ट्रोजॉइड है ये वो इंडिविजुअल फॉर्म है, ये ओबेलिया की वो बॉडी फॉर्म है कि जिसके थ्रू वो फीडिंग करता है, hence termed as gastro. Gastro का मतलब होता है डाइजेस्टिव, रिलेटेड टू न्यूट्रिशन या फिर food. So this is what we call gastrozoid, वो इंडिविजुअल जो फूड लेने से एसोसिएटेड है। इसी तरह से यहां पे हमारे पास मौजूद है गोनोजोइड। गोनोजोइड इन्वॉल्व होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में और ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू बनाता है थर्ड टाइप का zooid, that is what we call medusa. और ये मेड्यूसा बनने के बाद यहां से रिलीज हो जाएगा। मेड्यूसा यहां से रिलीज होने के बाद पानी में फ्रीली स्विम करेगा और इसके अंदर गोनेड्स बनेंगे और गोनेड्स फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में रोल प्ले करेंगे। तो यहां पे हम देख रहे हैं कि डिफरेंट किस्म के ज़ॉइड्स आपस में मिलके रह रहे हैं और इनके आपस में मिलके रहने की वजह से ये जो स्ट्रक्चर हमारे पास बना है इसे हम कहते हैं colony. Obelia is marine colonial animal, ये नाइडेरियन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना शो करता है, that is what we call polymorphism. Poly का मतलब होता है मैनी, मॉर्फ का मतलब होता है शेप। आप देख रहे हैं यहां पे कि एक ही एनिमल के अंदर डिफरेंट बॉडी फॉर्म्स मौजूद हैं। तो एक एनिमल जब मुख्तलिफ किस्म की बॉडी फॉर्म्स में रहता है तो इसको हम कहते हैं Polymorphism. और Polymorphism को हम डिफाइन करते हैं कि it is the phenomena of having more than two different types of individuals called zooids in same organism. ये ऑर्गेनिज्म एक ही है जिसको कहते हैं ओबेलिया, लेकिन ओबेलिया की फॉर्म्स मुख्तलिफ हैं। यहां ये गैस्ट्रोजॉइड की फॉर्म में है और ये फीडिंग करता है, और यहां ये गोनोजॉइड की फॉर्म में है और ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, और इधर ये मेड्यूसा की फॉर्म में है और ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, और इसके ज़ॉइड्स आपस में मिलके रहते हैं और ये कॉलोनी बनाते हैं। The phenomena is termed as polymorphism और ये नाइडेरियंस का एक बड़ा डिस्टिंक्टिव फीचर है।
यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कुछ मजीद नाइडेरियंस भी हैं जो कि कॉलोनियल हैं, जिसमें वेलेला हमारे पास मौजूद है और इसी तरह फाइसेलिया मौजूद है। फाइसेलिया के अंदर फाइव डिफरेंट जॉइड्स हो सकते हैं, बॉडी फॉर्म्स मौजूद हो सकती हैं इसके अंदर। इसको पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं क्योंकि जब ये पानी में होता है तो इसकी शक्ल कुछ इस तरह से लगती है जैसे ये एक शिप की तरह है, एक वॉरशिप से रिजेंबल करता है इसका पोलिप का स्ट्रक्चर, जिस वजह से इसको पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर कहा जाता है। As far as the reproduction is concerned, cnidarians के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होती है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होती है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन सिंपली बडिंग से होती है जिसमें बॉडी के ऊपर एक बड बनती है और वो बड डेवलप होने के बाद एक कंप्लीट इंडिविजुअल बना देती है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम देखेंगे कि ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाई जाती है। यहाँ पे हम एग्जाम्पल कंसिडर कर रहे हैं जेलीफिश की। जेलीफिश दो बॉडी फॉर्म्स में होती है, मेड्यूसा और पोलिप। मेड्यूसा के अंदर चूंकि गोनेड्स होते हैं इसलिए उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है और प्लेनुला लार्वा बनता है। ये लार्वा फ्रीली स्विम करता हुआ जाता है और सरफेस के साथ जाके अटैच होता है और अटैच होने के बाद ये जो बॉडी फॉर्म बनाता है वो पोलिप है और पोलिप एक सेडेंटरी बॉडी फॉर्म होती है, ये मूव नहीं कर सकती। इन रिस्पॉन्स पोलिप जो होता है वो वापस मेड्यूसा बनाता है। So medusa is giving rise to polyp and polyp is giving rise to medusa. चूंकि दोनों जनरेशंस एक दूसरे को बना रही हैं, this is what we called alternation of generation.